Rlp sensor, जिसको हम rear wheel lift off protection कहते हैं, ये work kaise karta hai? आप बहुत सारी गाड़ियों के रियर व्हील में इस तरह का एक रिंग लगे ज़रूर देखे होंगे। उसी के साइड में एक sensor लगा रहता है जिसको हम बोलते हैं Rlp sensor. ये work kaise karta hai, आइए इसके बारे में बात करते हैं। अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दे इस तरह के नॉलेजेबल video देखने के लिए। Rlp sensor का काम होता है रियर व्हील को लिफ्ट ना होने देना और ये एबीएस के साथ कनेक्टेड रहता है। आप अगर देखेंगे बिना Rlp sensor वाले बाइक में साठ से साठ से अस्सी के स्पीड में पूरे फोर्स से ब्रेक लगाया जाता है, तब गाड़ी का रियर व्हील ऊपर की तरफ उठने लगता है और गाड़ी सही समय पर नहीं रुकता और एक्सीडेंट होने का भी खतरा रहता है। इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए Rlp sensor का यूज किया जाता है। Rlp sensor गाड़ी के रियर व्हील की स्पीड को सेंस करते रहता है और एबीएस के फ्रंट व्हील से मैच करते रहता है। हार्ड ब्रेकिंग के समय फ्रंट व्हील का स्पीड कम हो जाता है और स्पीड मैच ना होता है तब Rlp sensor मैसेज भेजता है एबीएस को और मैसेज ये होता है कि आपका फ्रंट व्हील लॉक होने वाली है। तब एबीएस कुछ मोमेंट के लिए ब्रेकिंग का प्रेशर रिलीज कर देता है, जिससे गाड़ी का रियर व्हील हवा में नहीं उठता है और सही समय पे ब्रेक लग जाता है और सही समय पे गाड़ी रुक जाता है। ज़्यादातर बजाज की गाड़ियों में Rlp sensor का यूज किया जाता है। इसके अलावा बहुत सारी गाड़ियों में भी इसका यूज देखने को मिलता है। उम्मीद करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा। जय हिंद।